नमस्कार, janbhawana times में आपका स्वागत है। आपके साथ मैं हूं अंकिता। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मंगलवार को बाबा वैद्यनाथ की नगरी Deoghar में एयरपोर्ट के साथ 16,000 करोड़ रुपए से अधिक की परियोजनाओं का लोकार्पण और शिलान्यास किया। कार्यक्रम के बाद पीएम मोदी ने लोगों को संबोधित किया। अपने संबोधन में पीएम मोदी ने कहा कि बाबा धाम आकर हर किसी का मन प्रसन्न हो जाता है। आज हम सभी को Deoghar से झारखंड के विकास को गति देने का सौभाग्य मिला है। पीएम मोदी ने Deoghar एयरपोर्ट का उद्घाटन किया और इसके बाद यहां से 10 किलोमीटर रोड शो करते हुए वो द्वादश ज्योतिर्लिंगों में से एक बाबा वैद्यनाथ धाम मंदिर पहुंचे और वहां विधिवत पूजा की। पूजा के बाद वो Deoghar कॉलेज ग्राउंड में एक जनसभा को संबोधित करने पहुंचे। इस मौके पर पीएम मोदी ने कहा कि हम जिसका शिलान्यास करते हैं उसका उद्घाटन भी हम करते हैं। बाबा धाम हो, काशी विश्वनाथ धाम हो और अयोध्या धाम हो, हर धाम में आधुनिक सुविधाएं उपलब्ध कराई जा रही हैं। दुनिया के लोग नई जगह देखना चाहते हैं, जानना चाहते हैं। आज समय की मांग है भारत अपनी विरासत को तेजी से संरक्षित करे, वहां सुविधाएं बढ़ाए। हमने हाल ही के दिनों में देखा है कि जहां पर सुविधाएं बढ़ाई गई हैं वहां पर पर्यटकों की संख्या बढ़ी है। पीएम मोदी ने अपने संसदीय क्षेत्र वाराणसी का उद्घाटन किया। उन्होंने कहा कि जब से काशी विश्वनाथ कॉरिडोर शुरू हुआ है वहां 3 गुना पर्यटन बढ़ा है, वहां सभी को फायदा हुआ है, कारोबार बढ़ा है। जहां पर्यटन बढ़ता है वहां विकास होता है, सबको फायदा होता है। इसके पहले एयरपोर्ट पर उद्घाटन के दौरान प्रधानमंत्री मोदी ने कोलकाता की फ्लाइट को हरी झंडी दिखाई। उन्होंने कहा कि Deoghar से झारखंड के विकास को गति देने का सौभाग्य मिला है। उन्होंने 16,000 करोड़ से ज्यादा के प्रोजेक्ट का लोकार्पण और शिलान्यास करते हुए कहा कि इससे झारखंड के विकास को बल मिलेगा। पीएम मोदी ने कहा कि Deoghar एयरपोर्ट का सपना लंबे समय से देखा था। इस प्रोजेक्ट से झारखंड के लाखों लोगों का जीवन आसान होगा, व्यापार और रोजगार के भी नए अवसर खुलेंगे। पीएम मोदी ने Deoghar के 250 बेड वाले एम्स का ऑनलाइन उद्घाटन भी किया। पीएम मोदी ने झारखंड की सोरेन सरकार पर निशाना साधते हुए कहा कि आज लोक लुभावन वादे करके शॉर्टकट की राजनीति की जा रही है। जिस देश की राजनीति शॉर्टकट पर आधारित है उस देश में एक दिन शॉर्ट सर्किट भी हो जाता है। इसीलिए शॉर्टकट की राजनीति में नहीं आना चाहिए। शॉर्टकट की राजनीति देश को बर्बाद कर देती है।
कि बिजली पैदा करने के लिए पावर प्लांट लगाने पड़ते हैं, हजारों करोड़ रुपए का निवेश होता है। इस निवेश से नए रोजगार भी मिलते हैं, नए अवसर भी बनते हैं। जो राजनीतिक दल शॉर्टकट अपनाते हैं वो इस निवेश का सारा पैसा जनता को बहलाने में लगा देते हैं। ये तरीका देश के विकास को रोकने वाला है, देश को दशकों पीछे ले जाने वाला है। आज बाबा धाम से मैं आप लोगों को, सभी देशवासियों को इस शॉर्टकट की राजनीति से बचकर रहने का हृदयपूर्वक आग्रह कर रहा हूं। शॉर्टकट की राजनीति करने वाले कभी नए एयरपोर्ट नहीं बनवाएंगे, कभी नए और आधुनिक हाईवे नहीं बनवाएंगे, वे कभी भी नए एम्स नहीं बनवाएंगे, हर जिले में वो कभी मेडिकल कॉलेज नहीं बनवाएंगे। मैं आपको एक उदाहरण देना चाहता हूं। आज यहां झारखंड में हजारों करोड़ की नई सड़कों के लिए शिलान्यास और लोकार्पण हुआ है। किसी के लिए बहुत आसान है ये कह देना कि अब से झारखंड में न बस का टिकट लगेगा, न ऑटो में चढ़ने का पैसा देना होगा और न ही रिक्शे का कोई भाड़ा लगेगा। सुनने में ये बहुत लोक लुभावना लगता है, लेकिन ऐसी लोक लुभावन घोषणाएं, ये शॉर्टकट एक दिन लोगों को ही कंगाल कर देते हैं। जब सरकार के पास पैसा ही नहीं आएगा तो फिर वो नई सड़कों के लिए कहां से खर्च करेगी, नई हाईवे कहां से बनवाएगा। इसलिए ऐसे लोगों से झारखंड के निवासियों को भी सतर्क रहने की जरूरत है मेरे भाइयों बहनों। आज एक और आग्रह मैं देवघर के लोगों से करना चाहता हूं। आज यहां इतनी सुविधाएं बन रही है तो उनका ख्याल रखने का दायित्व भी मेरे देवघर के भाइयों बहनों का है।
इस मौके पर केंद्रीय उड्डयन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने कहा कि इस एयरपोर्ट के उद्घाटन से लाखों श्रद्धालुओं को दर्शन में आसानी होगी। पहले बड़े शहरों में हवाई अड्डे बनते थे, लेकिन प्रधानमंत्री मोदी ने इसकी परिभाषा बदल दी है। जल्द ही देवघर पटना दिल्ली के लिए फ्लाइट शुरू की जाएगी। देवघर रांची कोलकाता के लिए भी फ्लाइट चलेगी। सिंधिया ने बताया कि झारखंड में आने वाले दिनों में कुल पांच एयरपोर्ट होंगे। सबसे पहले बोकारो, जमशेदपुर और दुमका में एयरपोर्ट बनाए जाएंगे। इसके साथ ही साथ राज्य में कनेक्टिविटी को बढ़ाते हुए चौदह नए एयर रूट शुरू होंगे। वहीं मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने आज के दिन को झारखंड के लिए ऐतिहासिक दिन बताया। ये एक सपने को सच बनता देखने जैसा है। केंद्र की मदद से आज झारखंड विकास की ओर बढ़ रहा है। देश और दुनिया की तमाम खबरों को विस्तार से जानने के लिए आप हमारी website www.thejbt.com को लॉगिन कर सकते हैं। जुड़े रहिए janbhawanatimes के साथ। नमस्कार।